आप सबका स्वागत करता हूँ इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ के जो मैच है उसकी तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स सीधे प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ दोस्तों। तो जैसे कि मैं मैच को हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ, उस पर आपको क्लिक करने नहीं है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, नीचे आपको क्रिएट अ टीम का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करनी होगी। लेकिन लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को लेना है। एडिट करके नहीं, सीधे प्रीव्यू करके दिखाऊंगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है, और कैप्टन और वाइस कैप्टन आप किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहो, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देर के एक बात और बताना चाहता हूँ दोस्तों कि अच्छे प्रेडिक्शन जा रहे हैं, पिछले प्रेडिक्शन जाके देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे जा रहे हैं, तो आप ज़रूर भरोसा कर सकते हैं। अब बिना किसी देर के my team को जैसे कि मैंने हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक मुझे क्लिक करनी होगी और एक एक टीम मैं आपको दिखाता जाऊँगा। सबसे पहली टीम की अगर बात करें तो थॉमस ने जो पिछला पिछले से पिछला मैच जो हुआ था उसमें काफ़ी अच्छी बैटिंग की थी, हालांकि ये थोड़ा लेट आते खेलने के लिए, तो इनको मैं लूँगा। और ऋषभ पंत भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं तो इनको भी मैं रहने दूंगा। तो एज ए विकेट कीपर यहाँ पर दो प्लेयरों को मैं शामिल कर रहा हूँ। बैटिंग में मेरे पास यहाँ पर चार बल्लेबाज है, ऑफकोर्स रोहित शर्मा तो रहेंगे, सूर्य कुमार यादव भी रहेंगे, हेटमायर को मैं इस टीम में लूँगा, के मेयर जो वेस्ट इंडीज़ के लिए ओपनिंग के लिए आते वो भी हमारे पास रहेंगे। तो कुल मिला के चार ऐसे अच्छे खासे बल्लेबाज हमने लिए हैं जो कि अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी कर सकते हैं और अभी तक कुछ का अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी रहा है, तो इसीलिए इन चारों को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पे देख सकते हैं जेसन होल्डर को मैं लूँगा, हार्दिक पांड्या को भी मैं इस टीम में शामिल करूँगा। ये दोनों के दोनों ऑलराउंडर इस तरह से ऐसे ऑलराउंडर है दोस्तों जो कि बैटिंग तो काफ़ी बढ़िया कर ही सकते हैं, गेंदबाजी भी काफ़ी बढ़िया कर सकते हैं और यहाँ पे इनको विकेटें भी काफ़ी मिलती है, तो इसीलिए इन दोनों को एक साथ लिया है मैंने। और अगर आप यहाँ पे चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। आपके पास एक और ऑप्शन है रविंद्र जडेजा का है, एक और ऑप्शन जो है वो भी है आपके पास। इसके बाद मेरे पास गेंदबाजी में है अश्विन। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने तीनों मैचेस में काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की। हाँ, विकेटें थोड़ी कम मिली है, लेकिन हो सकता है आज विकेटें भी मिल जाए। मकॉय को मैं इस टीम में लूँगा। ऑफकोर्स एक मैच में उन्होंने छः विकेटें ली थी। अर्शदीप काफ़ी इंप्रेस कर रहे हैं, काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, तो इनको भी मैं इस टीम में शामिल रखूँगा।
तो देख सकते हैं कुल मिला के एक अच्छा खासा हमारा कॉम्बिनेशन बन चुका है और एक अच्छे खासे कॉम्बिनेशन के लिए चाहिए क्या होता है, एक अच्छा खासा बैट कैप्टन और एक अच्छा खासा वाइस कैप्टन। तो हार्दिक पांड्या जिन्होंने जो कि एक ऑलराउंडर है, बैटिंग अच्छी कर सकते हैं, बॉलिंग अच्छी कर सकते हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि दो ऑप्शन मिल जाते हैं और वाइस कैप्टन के मेयर्स को बना रहा हूँ। ये भी ओपनिंग के लिए आते हैं, लास्ट मैच में 73 रन बनाए थे उन्होंने, तो ये इसीलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया। अगर आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, के मेयर्स को कैप्टन और हार्दिक पांड्या को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। तो कुल मिला के अच्छी खासी टीम बनी है, इसे क्लोज करते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ। दूसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने विकेट कीपिंग में सिर्फ निकोलस पूरन को लिया है, बाकी किसी और कीपर को इस टीम में मैं नहीं शामिल करूँगा ताकि मेरे पास बैटिंग में पाँच ऑप्शन बन जाए। रोहित शर्मा को ऑफकोर्स लिया है, सूर्य कुमार यादव को हम नहीं ड्रॉप कर सकते, श्रेयस अय्यर को मैं इस टीम में ले लूँगा, एक आध टीम में इनको रखना चाहिए दोस्तों, क्योंकि अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो फ़ायदा हो सकता है। उसके बाद हेटमायर फिर से है मेरे पास और ब्रैंडन किंग, जी हाँ दोस्तों ब्रैंडन किंग को मैं इस टीम में ले रहा हूँ। कुल मिला के पाँचों के पाँचों बल्लेबाज तो काफ़ी बढ़िया है, लेकिन एक यहाँ पर मुझे थोड़ा चेंज करने के मतलब आप कर सकते हैं, हेटमायर की जगह पे के मेयर्स को यहाँ पे आप ले सकते हैं, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के लिए ब्रैंडन किंग और के मेयर्स दोनों ओपनिंग के लिए आते हैं, तो मुझे लगता है ये एक आप चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसी तरह से भी रखेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर से अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो मैं होल्डर के साथ ही जाऊँगा और हार्दिक पांड्या के साथ ही जाऊँगा। आप अगर यहाँ पर एक चेंज करना चाहें तो यहाँ पर भी आप रविंद्र जडेजा को ले सकते हैं, लेकिन इन दोनों में से आप किसे निकालेंगे ये थोड़ा मुश्किल फैसला होगा, तो इसीलिए मैं इन दोनों के साथ ही यहाँ पे जा रहा हूँ। ओडियन स्मिथ भी एक अच्छा ऑप्शन है, लेकिन उन्होंने अभी तक तीनों मैचेस में इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है। फिर भी अगर आप लेना चाहें तो ज़रूर ले सकते हैं। एक बैट्समैन अगर कम करते हैं तो ओडियन स्मिथ आपका आ जाएगा। अगर बैट गेंदबाजी की बात कर ले तो भुवनेश्वर कुमार ऑफकोर्स अच्छे खासी गेंदबाजी कर रहे हैं। हाँ, विकटें कम मिलती है, लेकिन पिछले मैच में मेरे ख्याल से पिछले एक दो मैचेस में विकटें भी उन्होंने एक दो एक दो निकाली है, तो उनको मैंने इस टीम में लिया है। और ए हुसैन ने भी अच्छी खासी गेंदबाजी की है और मोकॉय को भी हर इस टीम में भी रहने दूंगा। तो एक अच्छी खासी टीम बनी है, एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन बना है और एक अच्छे खासे कॉम्बिनेशन के लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन का भी कॉम्बिनेशन अच्छा होना चाहिए। तो इसीलिए लास्ट मैच में सूर्य कुमार यादव ने जो ज़बरदस्त बल्लेबाजी की है उसके आधार पर अगर हम इनको एक भी टीम में कप्तान ना बन ना बनाए तो वो शायद उन पर अन्याय हो सकता है। तो इसीलिए मैं इनको कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। और ब्रैंडन किंग जो वेस्ट इंडीज़ के लिए ओपनिंग करते हैं उनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप दोनों के साथ जा सकते हैं। और भारत के लिए सूर्य कुमार यादव भी वन डाउन या ओपनिंग कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये भी जल्दी आ जाते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। आप इनकी वजह से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर कर ही सकते हैं। पहली टीम तो आपको मैं ज़रूर सजेस्ट करता करने वाला हूँ कि आप कैप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस टीम को मैं ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा दोस्तों, क्योंकि आपको ये यहाँ पर ग्रैंड लीग जिता सकती है और ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग भी करा सकती है। उसका अगर एक लीग लगाते हैं तो ग्रैंड लीग लगाइएगा और एक लीग से ज़्यादा लगाते हैं तो पहले ग्रैंड लीग ज़रूर लगा दीजिएगा, उसके बाद चाहे जितने स्मॉल लीग लगाए कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो काफ़ी बढ़िया टीम है, इसे भी क्लोज करते हैं। और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। तीसरी और आखिरी टीम में ऑफकोर्स दिनेश कार्तिक की पहली मैच की जो 19 गेंदों में 41 रनों की इनिंग कोई नहीं भूल सकता दोस्तों, तो इनको भी एक जगह पे कम से कम लेना ज़रूरी है, तो इसीलिए दिनेश कार्तिक को भी यहाँ पे मैंने ले लिया है। ऑफकोर्स ऋषभ पंत भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं तो इनको भी यहाँ पर ले लूँगा। अगर बात करें बैटिंग की तो बैटिंग में रोहित शर्मा है मेरे पास, सूर्य कुमार यादव है, ब्रैंडन किंग है, के मेयर्स है, उसके बाद आर पावेल को भी अभी तक नहीं ले पाया था, उनको ले लूँगा। तो यहाँ पे फिर से पांच बल्लेबाज है मेरे पास। आप देख सकते हैं पूरी श्रृंखला में मतलब बैटिंग अच्छी छाई है, तो आप ज़्यादा बैट्समैन भी ले सकते हैं और एक आध टीम में आप ज़्यादा गेंदबाज भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पांच जो बल्लेबाज लिए, रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव जो भारत के लिए ओपनिंग के आले आ सकते हैं, और के मेयर्स और ब्रैंडन किंग दोनों वेस्ट इंडीज़ के लिए ओपनिंग के लिए आ सकते हैं, और आर पावेल, सूर्य कुमार यादव, दिनेश कार्तिक, ऋषभ पंत ये मिडल ऑर्डर संभालेंगे। अगर बात करें तो ऑलराउंडर्स में मैं इस बार सिर्फ रविंद्र जडेजा के साथ जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है रविंद्र जडेजा को तो एक हाथ टीम में तो कम से कम लेना ज़रूरी है, परफॉर्मेंस भी अच्छा करते हैं और बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर उनको शामिल कर रहा हूँ। आप चाहे तो अगर एक हाथ बैट्समैन कम करना चाहे तो आप एक ऑलराउंडर बढ़ा सकते हैं। दिनेश का, माफ़ कीजिएगा, हार्दिक पांड्या और ओडियन स्मिथ है आपके पास, जेसन होल्डर है, ये ऑप्शन है, लेकिन मैं ऑलरेडी दो टीमों में हार्दिक पांड्या और होल्डर को यूज़ कर चुका हूँ, तो मुझे लगता है कि अगर हर टीम में मैं उन्हीं के साथ जाऊँगा और वो अगर फेल हो जाते तो मुझे नुकसान हो सकता है, तो इसीलिए इस टीम में मैं उनके साथ नहीं जाऊंगा और इनके साथ जा रहा हूँ। अगर बात करें तो यहाँ पे गेंदबाजी में मैंने अल्जारी जोसेफ को अभी तक एक भी टीम में नहीं लिया था, उसके बाद मोकॉय को ले रहा हूँ, अर्शदीप सिंह को भी लेऊंगा क्योंकि ये भी काफ़ी शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं, हालांकि विकेट कम मिल रहे हैं लेकिन प्लेयर काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पर इन, इन तीन गेंदबाजों के साथ मैं जाने वाला हूँ। अब यहाँ पे अगर बात आ जाती है कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो रोहित शर्मा भारत के लिए ओपनिंग करते हैं तो इनको मैं कप्तान बनाऊंगा। अ, मुझे लगता है ये आज, आज अच्छा खेल सकते हैं तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ। तो वही अगर बात करें तो वाइस कैप्टन रविंद्र जडेजा को बना रहा हूँ। बैटिंग में बॉलिंग में दोनों में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। जब भी अगर, अ, तेज़ रनों की ज़रूरत होती है और विकेट पड़ती है तो मुझे लगता है रविंद्र जडेजा एक अच्छा ऑप्शन रहते हैं और इसीलिए इनको भेजा जाता है। तो इस, इसी वजह से मैं इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ और गेंदबाजी तो काफ़ी अच्छी कर ही लेते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बनी है और काफ़ी अच्छी खासी टीम है, तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, इन दोनों को चूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, इसे भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग पहले ज़रूर लगा दीजिएगा, उसके बाद आप स्मॉल लीग के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन स्मॉल लीग ज़रूर लगाइएगा। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बनी है, इसे भी क्लोज कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए तो, तो आप चेंजेस भी कर सकते हैं। आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं तो वहाँ पे भी आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। आई होप आपको मेरे तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक आप सब्सक्राइब नहीं कर पाए तो इसे भी सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया उसके जगह पे किसको ले सकते हैं। और हो सकता है आज मैं बता भी ना पाऊँ तो आप ज़रूर चेक करते रहिए। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।